नवरात्री प्रारम होने से मा की अरादना की धूम अची हुई है लेकिन इस नवरात्री में होस्पिटल में जो भी कन्या जन्म लेगी उसका खर्च परिजनों से ना लेकर स्वयम होस्पिटल वहन करेगा मद्य प्रदेश के धार जिला मुख्याले परसित पाटिदार होस्पिटल परभंदन ने मा की रादना करने का एक नए सब रूप में करने का निन्य लिया है क्योंकि इस नवरात्री में होस्पिटल में जो भी कन्या जन्म लेगी वह उसकी डिलीवरी का खर्चा होस्पिटल वहन करेगा क्योंकि संचालको का माना है कन्या के जन्म को प्रोचसान एवं कन्या भी मा का सब रूप होती है और उसके जनम के स्वागत के लिए यह भी भक्ती का यह धार्मिक तरीका है संचाल को एवं ट्रस्ट के सदस्यों ने इस अवसर पर मा एवं बेची का पुश्पहारों से सम्मान भी किया नवरात्री प्रारम हो चुकी है हर कोई मा की भक्ती करते हैं पाटिदार समाज और पाटिदार होस्पिटल भी मा की भक्ती के रूप में पाटिदार होस्पिटल में जो भी कन्या चंज लेगी उस कन्या का होस्पिटल की और से जो भी खर्चा होगा होस्पिटल खर्च प्री करेगा और इसी रूप में मा की भक्ती करना चाहता है वैसे तो इस होस्पिटल में कहीं बच्चे पैदा होते हैं किन्तु धरमपूरी की रहना पती देविलाल की यह बेटी इसलिए खास है कि नवरातरी में जन्म लिया और संचालक इस बेटी को नवरातरी में मां के आगमन से कम नहीं समझते हैं रहना भी खुश है और नवरातरी में जन्म लेने के लिए इस ननी सी बच्ची का नाम दुर्गा रखा और रहना होस्पिटल की पुनित भावना पर खुश नजर आए मेरे घर में लक्षमी आई है कल माता जी का दिन था दुर्गा माता आई है पाटिदार होस्पिटल में बहुत अच्छा इलाज सब किया सब फ्री में किया डिलीवरी एच्छी हुई और सब कुछ फ्री में हुआ है मैं खुश हूँ मेरे घर बेची आई है नवरात्री प्रारम हो चुकी है हर कोई मा की भक्ती करते है पड़ेदार समाज और पड़ेदार हस्पिटल भी इसी रूप में मा की भक्ती के रूप में पड़ेदार हस्पिटल में जो भी कन्या जन मलेगी उस कन्या का हस्पिटल के और से जो भी खर्च रहेगा हस्पिटल खर्च उनका फ्री किया जाएगा और इसी रूप में हम माता की भक्ती के लिए जे बीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मारिज पैलेस राजगराना और फानेस्ट बैंक्वेट हॉल जोती गार्डन वोल्ड-क्लास केटरिंग, सेंट्री एर कंदिशन, लुश ग्रीन लॉंस, इसी ही लेटेस्ट ब्रेपाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाल